तेगाओं में दस्दिवसिय श्री राम कथा का आयुजिन की आ जा रहा है मंगलवार सिस्थानिय राम मंदर में विशाल कलश्यात्रा निकाल कर श्री राम कथा की शुरुआत की है बतादे की कलश्यात्रा राम मंदर से कथा स्थल मातीश्वर प्रांगर पहुंची यात्रा का नगर में जगा जगा पुष्ट वर्षा करुस्वागत किया गया इस दौरान नगर की गणमान नागरिगवा नगर वासली बड़ी संख्या में शामिठोड़ खरबुन विधायक रवी जोशी ने सेगाओ में गौण ब्राम्मन समाज के सामुदाइक भवन के लिए 5 लाफ की राशी प्रदान की है पतादे की विधायक के निधी से दी गई इस राशी से बनने वाले सामुदाइक भवन का विधायक रवी जोशी ने भूमी पूजन किया है इस दोरान जन प्रती निधी और बड़ी संख्या में गौण प्रामबन समाज जन मौजूद रहे हरदाजले के ग्राम भादुगाव रहटगाव थाना अंतरगत आने वाले ग्राम लीलाडियों के टीटी नगर के पास बड़ी नहर में दो लड़कों के बहने से हरकंप मच गया घटना की जानकारी लगते ही मौके पर पहुंची पुलिस प्रिशासन की टीम में युगों की तलाज शुरू कर दी लेकिन अब तक कोई सफलता नहीं मिली है सावित्री बाई फूले की 192 जहनती के अफसर पर बुर्हानपुर में जियोती वाफूले और सावित्री बाई फूले की प्रतिमा पर माल्यार पढ़कर श्रधान जलियार पित्ति इस अफसर पर स्थानिय जंप्रती निधियों के साथ गर्मार ने नागरिक मौझूद रहे पैशा एक्ट और डिलिस्टिंग जंजागरन को लेकर मंगलवार को सांसद दुर्गा दासकुई के महस्देही विकास खंड के बूर गाउं ने पान्या एवं कोडी पहुँचे इस दोरान ग्राविडों ने सांसद का भवे स्वागत किया सांसद ने 40 लाख के निर्मार कारियों की गोशना थी और धोल की थाप पर जम कर्थे रखने नजर आई ग्वालियर में हुए प्रखर हत्याकान को लेकर परिजनों ने एसेसपी से मुलाकात की मुलतक प्रखर की पिता ने पुलिस और पिशासन की कारिवाई पर असंतोश जताया और कहा कि पुलिस हत्या की असली वज़ह को नहीं खोच पा रही है एसेसपी ने कहा कि इस मामले में जाच की जाएगे अगर कोई और तक के सामने आता है तो कारिवाई करेंगे जावगा जिले के संवीदा स्वास्त कर्मियों की हरताल जारी है 20 दिन से स्वास्त कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर अनिशित कालीन हरताल कर रहे हैं मंगलबार को घोपु बजाकर सोई हुई प्रदेश सरकार को जगाने की कोशिश की है